देश इन दिनों एक खतरनाक महामारी कोरोना से जंग लड़ रहा है। इसी बीच कई सारी अफवाहें हैं जो सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही है। कोरोना की बात की जा रही है, किसी का कहना है कि अल्कोहल से कोरोना खत्म हो जाएगा। कई लोगों ने ये सोचकर अपने घर में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन का स्टॉक रख लिया है कि ये दवाई कोरोना का इलाज है। इसी बीच एक और खबर है जो सोशल मीडिया पर जमकर फैल रही है, वो है कि गुनगुने पानी के गरारे से कोरोना खत्म हो जाएगा। हम इस तथ्य को गलत नहीं कहते। गुनगुने पानी के गरारे व्यक्ति की सेहत के लिए फायदेमंद है, लेकिन जब मामला कोरोना से जुड़ा हो तो एक बार सच तक जाना जरूरी हो जाता है। जहां तक बात है गुनगुने पानी के सेवन की और उसके गरारे करने की, तो वो इसलिए फायदेमंद है क्योंकि इससे हमारे गले में हो जाने वाला कफ, जिसमें वायरस अपनी जगह बना सकता है, खत्म हो जाता है। लेकिन ये तथ्य कि इससे कोरोना खत्म होगा, मान लेना बिल्कुल सही नहीं। डॉक्टर्स की माने तो कोई भी वायरल या इन्फेक्शन होता है तो उसमें गर्म पानी पीना या नमक के पानी से गरारे करना राहत देता है। किसी भी तरह का बैक्टीरिया, वायरल इन्फेक्शन हो, वो गर्म पानी की मदद से नष्ट हो जाता है। नाक, कान, गले को साफ रखने में भी गर्म पानी मददगार है। फिलहाल कोरोना से निपटने का कोई भी तरीका सामने नहीं आया है, ना ही इस वायरस को लेकर कोई रिसर्च का प्रूफ है। इससे बचने का एकमात्र तरीका है कि इससे दूर रहा जाए। इसलिए गर्म पानी के गरारे करना या गुनगुना पानी पीना अपनी जगह एक सही कदम है, खुद को सर्दी जुकाम जैसी चीज़ों से दूर रखने के लिए। लेकिन आपको एक बात फिर से बता दें कि ये आम इन्फेक्शन में मदद करता है, ये कोरोना का इलाज नहीं है। इसलिए खुद को या अपने आसपास के किसी भी व्यक्ति में कोरोना का संक्रमण अगर नजर आए तो तुरंत ही मेडिकल हेल्प लें और खुद के साथ-साथ दूसरों की भी सुरक्षा करें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.